Gomti expressway का खाका लगभग तैयार है। Uttar Pradesh की राजधानी लखनऊ से उत्तराखंड को जोड़ने वाले एक्सप्रेसवे को एलडीए ने अपने सिटी डेवलपमेंट प्लान में शामिल किया है। लखनऊ करीब तेरह हजार करोड़ की लागत से Uttar Pradesh में एक और एक्सप्रेसवे जल्द ही अस्तित्व में आ जाएगा। इसका नाम Gomti expressway होगा। यह लखनऊ से खटीमा तक बनाया जाएगा, जो पीलीभीत होते हुए निकलेगा। एलडीए ने अपने सिटी डेवलपमेंट में इस एक्सप्रेसवे को जोड़ लिया है। जल्द ही काम शुरू होने की बात कही जा रही है। गौरतलब है कि Gomti expressway का खाका लगभग तैयार कर लिया गया है। Uttar Pradesh की राजधानी लखनऊ से उत्तराखंड को जोड़ने वाले एक्सप्रेसवे को एलडीए ने अपने सिटी डेवलपमेंट प्लान में शामिल किया है। इस सड़क के जरिए उत्तराखंड पहुंचना आसान हो जाएगा। इसका निर्माण गोमती नदी के किनारे किया जाएगा। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे को चालू करा दिया गया है। गंगा एक्सप्रेसवे की आधारशिला रखी गई है। इसे भी भविष्य में उत्तराखंड से जोड़ने की योजना है। वहीं अब 300 किलोमीटर लंबे Gomti expressway के प्रस्ताव को हरी झंडी दी गई है। लखनऊ डेवलपमेंट अथॉरिटी ने इस एक्सप्रेसवे का डिजाइन तैयार कर लिया है। लखनऊ में गोमती नदी के किनारे की लंबाई करीब 40 किलोमीटर है। ऐसे में जमीन अधिग्रहण की अधिक जरूरत भी नहीं पड़ेगी। एक्सप्रेसवे को दुधवा नेशनल पार्क से भी जोड़ने की तैयारी है। यात्रियों की सुविधा के लिए परिवहन निगम के प्रबंध निदेशक ने जारी किए निर्देश। Gomti expressway लखनऊ से नैनीताल के हल्द्वानी शहर को जोड़ेगा। आईआईएम रोड तक गोमती नदी के किनारे ग्रीन कॉरिडोर का निर्माण किया जाएगा। ग्रीन कॉरिडोर के खत्म होने के बाद आगे से एक्सप्रेसवे का निर्माण होगा। लखनऊ विकास प्राधिकरण के उपाध्यक्ष अक्षय कुमार त्रिपाठी ने बताया कि सिटी डेवलपमेंट प्लान के तहत इस एक्सप्रेसवे को शामिल किया गया है। जल्द ही सरकार इसका अनुमोदन देगी।